और अब आपको लिए चलते हैं कवी सम्मेलन की तरफ जिसका आयजन किया गया उत्तर प्रदेश एस्सोसियेशन की तरफ से इस नव निर्मित एस्सोसियेशन के पीछे समर्पित जो है नाम वो है प्रदीब टंडन और डॉक्टर उशा टंडन अन्य लोगों के सहयोग से प्रदीब टंडन है और मेरा नाम प्रदीब टंडन है और मैं यूपी एस्सोसियेशन आफ नियॉऔर का फाउंडिंग प्रेसिडेंट हूं यूपी एस्सोसियेशन आफ नियॉऔर का ये पहला फॉर्मल फंक्शन है जिसके अंदर हमने भारत से चार कभी बुलाएं हैं पदमश्री सुरेंद्र शर्मा, डॉक्टर अनू सपन, चिराग जैन और रमेश मुसकान हरिदाग जी पिंदावन में निवास करते थे, अगपर वहां जाते हैं, एक पेड के पीछे छुप जाते हैं, जब हरिदाग जी का मन करता है, तो उनका गायन सुनने के बाद, अगपर ने कहा, तांसें, तुम बहतर गाते हो, तुम्हें संगी सम्राठ की उपादी देदी, पर तुम अपने गुरू के मुकामले में नखूं के परपर भी लेको, इसकी वज़े क्या है, उस वज़े पर आपका सिवाचाओंगा, पुले सहन सा उसकी ये की वज़े हैं, मैं आपके हुकम से गाता हूँ, वो उसके हुकम से. उसके हुकम से जब गाया जाता है, तब बहतर गाया जाता है. मैंने पचास साल के शाट साल के कविमेंस में इतना ही देखा है जो पैसा कम मिलता था तो गायक लोग मन से गाते थे पैसा जादा मिलने लगा तो मूँ से गाने थे जब उससे भी ज्यादा पैसा मिलने लगा तो सरफ ले उमेंट करने लगे बाने शुका कुछ पर अंतिम संदेश जो आपका था कि किसी का संदेश मत ले ना सही बात है क्योंकि वह भटकाव पैदा करते हैं कोई हमें धर्म के नाम पर बाटेगा फिर जाती के नाम पर बाटेगा वो खुद बनाना चाहता है जैसे कभी ने कहा कि एक सादू ने परवर्चन दिया कि आप वो मायस से मुक्त हो हैं अब उसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करो तो जो आदमी खुद उसमें डूबा हुए वो हमसे उसको अलग करने की बात करते हैं मुल्क को जोड़ने के लिए काबियत की जरुत होती और आदमी को तोड़ने के लिए कनिंगनेस की जरुत होती तो इस जगे इस मुल्क में कनिंगनेस परना पर रही है जोड़ने वाली ताकत कम होती जा रही है चाहते हैं कि किसी से जैसे हम राम सेतु की बात करते हैं मैं कहता हूँ छोटी हीकाई की बात करो भाई भाई के बीच में जो सेतु तूट रहा है वो कैसे जोड़ा जाए आज मुझे मेरी दो कारे सुख नहीं देती मेरे सगे भाई की चार कारे मुझे तकलीफ देती है तो पहले जो भाई के पास हुटता था वो हमें सुख देता था आज हमें तकलीफ देता हम इस मुल्क को नेशनल्टी से इंडिजियल्टी पर लिया है इंडिजियल्टी नेशनल्टी पर कैसे ला है वो जानने की जरूत होती है मुझे लगता उस दुशा में जब आप सुरेंदर शर्माजी को सुनते हैं एक तो आपकी उपस्तिति में यह कहना कि आप 78 बरस के हो गए हैं लोग विश्च्वास नहीं करेंगे तो इसलिए मैंने का आप मना नहीं करें नहीं विए मैं मना नहीं कि राठ 70 का होग गया वनने वाले नहीं सेवंटेने में लग जाओगा लेकिन विए उम्र को जीता हो हूं कि उम्र बिताता नहीं हम सब लोग अपनी जिन्दी की बिताते जिनी वो जीना चीको हर पल जीना मैं आपका दन्यवाद इसके लिए करना जाता हूं कि आप नगेवल जीते हैं बलकि आप जीना सिखा भी रहें और प्रेम के उपर आपका बहुत आप उसको बार बार अंडरलाइन करते हैं चाहे राजा कृष्ण की भक्ती के प्रसंग को लेकर भी जिस तरह से आपने लिखा तो भक्ती भाव और हाथ से एक अलग रूप आपका आप आगया है नहीं देखिए हाथ से वो ही अच्छा लिख सकता जिसके अंदर करोना हो जिसमें करोना नहीं है वो हाथ से नहीं लिख सकता कोई ऐसा नहीं रहा कि मैंने प्लैन करके मैं पॉईट हुआ I am an accidental poet. मैंने कभी सोचा नहीं था, योजना नहीं बनाई थी और मेरा हमेशनय मनने है कि कारडवीहीन योजना से अच्छा होता है योजना भीहीन कारड़ी तो बेतर्तीब तरीके से जो हुआ वो अच्छा हुआ कविता मैंने बस महसूस की उसके बाद कविता ने खुद मुझे गढ़ा मैंने कविता के लिए कभी प्लैन ने किया यह नहीं सोचा कि इस बात पर ताली बच जाएंगी मुझे ऐसा लगा कि बस जो मैं कहना चाहता हूँ मैं पूरी तरीके से कह पाऊं तो फिर ऐसा लगा कि एक मात्र माध्या में कविता पूरी दुनिया में हर आर्ट का स्कूल है सर अकेली कविता है जिसका दुनिया में कोई स्कूल नहीं है क्योंकि कभी बनाया नहीं जा सकता है एक कनिष्ठ लोग एक बरनिश्च लोग इसे निलोग लेकिन नाना जी ने अपनी सपेद मूछू में अपनी हसी दबा ली और पे किर्टरिंप लोग दिखाते हो बोला कि अठल जी तुम्हारी कईध खराब है मेरी कईध खराब है तुम्हारी सरकार चली कही है देश में प्रदानमंत्री बनाने को कोई आदमी नहीं दिर रहा, इन तनाव भरी परिस्तितियों में तुम हस कैसे लेते हो, अटल जी ने जो जवाब दिया, वो इसको भी संभेलन की भूबिका है, अटल जी से नाना जी ने का कि अटल जी इन तनाव भरी परिस्तितियों में तुम हस कैसे लेते हो, मुश्कुरा कैसे लेते हो? अजच जी बोले नाना जी, तनाव से सिर्फ समस्या हैं ज़नु ले सकती हैं, समाधा बोड़ने हैं, तो मुश्कुरा नाहीं तो. कात्य उम्ति से लिघिंटिन को पीयार नहीं दे पाहूँगा ग्र्मा मुज़ को माम मतन को प्यार नहीं दे पाहूंगा, हों ग्री नहीं दे पाहूँगा, हों प्रना मुझे, ममा स Cornwall आई टीवी गोल्ड के दरसकों को बहुत बहुत सब्कामना है मैं सुना देता हूँ सेना की भरती की लाइन में खड़े गुड़े को देखकर ओफिसर गर्माया उसने भुड़े से कुछ इस तरह फर्माया बोड़े समसान प्रतिक्चा कर रहा है और तूपसेना में भरती हो रहा है क्या दिमाग में कीडे पड़े हैं तो बूडे का जवाब था, नंबर आते आते बूडे होगी तो हम क्या करना, लाइन में तो जवानी से ख़डे हैं चुनाती देता हूं इन दो पंक्तियों को सुनते हुए अपनी तमाह इंद्रियों को जागरेत रखिएगा इन दो पंक्तियों में वो सब कुछ हो गया जो प्रेजी में होता है लेकिन इन दो पंक्तियों को सुनते हुए एक शेंग के लिए भी अगर आपके आँके बीची हो तो मुझे टोप दीजेगा मैं योगेश चिपबर जी का दोआ पढ़ता हूँ अनुची को बुलाता हूँ कि एक पहर थेहरी सकी कानहा जी के ठोर एक पहर एक पहर थेहरी सकी कानहा जी के ठोर पहुंची कोई और थी, लॉटी कोई नॉटी नॉटी कोई रात दिन मोह पाश होते हैं, प्रेम की एक तलाश होते हैं, जिन्दकी बाग बाग होते हैं, आप जब आस पास होते हैं, और जड़ा आप की आशीश चाहूंगी तालिया थोड़ी सी और निभून करें, चाहर संतिया और पढ़ती हूँ की, एक एक पल गुलाब हो जाता, लम्हा लम्हा किताब हो जाता, मेरी नजरों को जो पढ़ा होता, सारा पानी शराब होता। इदनाओं को जीती हूँ, तो चार पंक्तिया नई हैं, मैं आप कहती हूँ कि, अधूरी ही रही जो वो सभी कस्में सिसकती हैं, सभी संभावनाएं पूरी होने को तरस्ती हैं, किसी के प्यार का अंजाम ये नहो कभी रब्बा, उधर सावन बरस्ता है, इधर आखें बरस्ती हैं। और सब यूपी के लोगों को एकत्र करके, पूरे यूएसे में जो उत्तर प्रदेश की संस्कृती है, कपड़े हैं, चिकन वर्क है, डान्स है, म्यूजिक है, वो प्रस्तुत करें। मेरा मतलब यह नहीं कि हम भारत को प्रदेशों में बाटें। मेरा मतलब यह हैं कि हम भारती हैं।